आप भी कार लेने की सोच रहे हो और कंफ्यूज हो कि कौन सी कार लें, तो भाई आज ऐसी पांच कार्स बताने वाला हूं जो कि 2024 में लॉन्च होनी है। तो भाई आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं XUV300 facelift की। इस गाड़ी को डेढ़ दो साल से टेस्ट होते हुए देखा जा रहा है। बहुत से लोग कंफ्यूज हैं कि गाड़ी लॉन्च कब होगी। तो भाई बता देता हूँ कि सुनने में आया है कि गाड़ी जो है वो अप्रैल के लास्ट तक गाड़ी की बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी और लॉन्च जो है वो गाड़ी जून या जुलाई के मंथ में लॉन्च हो सकती है। गाड़ी के अंदर इस बार बहुत सारे चेंजेस आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जैसे कि गाड़ी के अंदर अडास फीचर्स आप लोगों को देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ गाड़ी के गाड़ी में फ्रंट और रियर का जो लुक है वो टोटली चेंज कर दिया गया है। फ्रंट में आप लोगों को डीआरएल्स देखने को मिलेंगी। डीआरएल्स का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक देखने को मिलेगा। साथ ही साथ रियर की बात करते हैं तो भाई रियर में कनेक्टेड टेल लैंप देखने को मिलेगी। भाई कनेक्टेड टेल लैंप भी काफ़ी बढ़िया लुक्स दे रही है XUV300 facelift को। और भाई एक बहुत अच्छी बात है कि भाई पहले को जो गाड़ी जो आया करती थी, जो करंट में चल रही है XUV300, उस गाड़ी में थोड़ी सी कमी थी बूट स्पेस की, बट अब जो गाड़ी का facelift आ रहा है उस गाड़ी के अंदर बूट स्पेस जो है वो सुनने में आया है, पहले के मुकाबले थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। Second Maruti WagonR facelift. भाई वैगनार को बहुत से लोग लेना पसंद करते हैं और कुछ लोग लेने का प्लान भी बना रहे होंगे। तो भाई गाड़ी का facelift जो है वो टेस्ट होते हुए देखा जा रहा है गुड़गांव की सड़कों पे। तो भाई ये देख के तो कंफर्म है कि गाड़ी का facelift बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। गाड़ी के अंदर इस बार टोटली चेंज कर दिया गया है फ्रंट का लुक्स और रियर का लुक्स। आप लोगों को इस बार वैगनार के अंदर डीआरएल्स देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ हेडलाइट का जो लुक्स है वो भी चेंज कर दिया गया है। ग्रिल्स गाड़ी के अंदर बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन दे रही है। और भाई साथ ही साथ इस बार सुनने में आया है कि गाड़ी जो है वैगनार facelift वो ईवी के अंदर भी आ सकती है, क्योंकि भाई आजकल ज़्यादातर सभी कंपनियां ईवी पे जोर दे रही है। तो भाई मारुति क्यों पीछे हटे। तो भाई हो सकता है इस गाड़ी के अंदर पहले पेट्रोल और सीएनजी में ये गाड़ी लॉन्च हो, उसके कुछ टाइम बाद ये गाड़ी जो है वो ईवी के अंदर लॉन्च हो सकती है। थर्ड ford endeavour. वैसे तो इस गाड़ी को इंडिया से बाहर लॉन्च कर दिया गया है, बट अब टाइम है इंडिया में लॉन्च होने का। तो भाई ये गाड़ी बहुत ही जल्द इंडिया में भी लॉन्च हो सकती है। इंडिया में इस गाड़ी को फर्स्ट टाइम देखा गया है चेन्नई में। तो भाई आप लोग इस फोटो को ध्यान से देख सकते हैं कि गाड़ी को ले जाया जा रहा है क्रेन से। क्रेन के ऊपर गाड़ी है, इस गाड़ी पे एवरेस्ट लिखा गया है। तो भाई इंडिया से बाहर इस गाड़ी को एवरेस्ट नाम से लॉन्च कर करा गया है। तो हो सकता है ये गाड़ी जब इंडिया में लॉन्च हो तो एवरेस्ट हटा के गाड़ी का नाम जो है वो endeavour लिख दें। तो भाई ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल के अंदर आएगी। साथ ही साथ गाड़ी के अंदर बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। फ्रंट से गाड़ी का लुक जो है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। बड़ी बड़ी डीआरएल्स गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगी। पीछे की तरफ से टेल लैम्प जो है वो भी काफ़ी अच्छे इस बार दिए गए हैं पहले के मुकाबले।
और भाई गाड़ी के अंदर 360 डिग्री व्यू भी देखने को मिल सकता है। फोर्थ मारुति EVX। भाई इस गाड़ी को सबसे पहले ऑटो एक्सपो में देखा गया था। अब भाई गाड़ी को टेस्ट होते हुए देखा जा रहा है कैमोफ्लेज में, और ये देख के तो कंफर्म है कि गाड़ी का काम जो है वो जोरों शोरों से चल रहा है। सुनने में आ रहा है कि गाड़ी जो है वो 2024 के लास्ट ईयर तक लॉन्च हो सकती है। तो भाई ये गाड़ी में अगर आप लोग ध्यान से देखें तो भाई एग्जॉस्ट कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, तो हो सकता है ये गाड़ी जो है वो ईवी में लॉन्च हो सकती है। भाई आजकल जनरेशन ज़्यादातर ईवी गाड़ी भी लेना पसंद कर रही है, तो भाई ये गाड़ी जो है वो ईवी में लॉन्च हो सकती है। उसके कुछ टाइम बाद हो सकता है कि पेट्रोल और डीजल में भी लॉन्च कर दी जाए। फिफ्थ थार 5 डोर। अभी तक आप लोगों ने थार को 3 डोर में ही देखा होगा, बट थार 5 डोर बहुत ही जल्द देखने में मिल सकती है। भाई जिमनी 5 डोर आ चुकी है तो थार 5 डोर भी आनी ही है। भाई इस गाड़ी को कैमोफ्लेज में बहुत सी जगहों पे इस गाड़ी की फ़ोटोज़ और वीडियोज़ वायरल हो रही हैं, और ये देख के तो कंफर्म है कि गाड़ी का काम जो है वो जोरों शोरों से चल रहा है। गाड़ी 2024 में हो सकता है लॉन्च हो जाए। भाई इस गाड़ी के अंदर बहुत सारे फीचर्स आप लोगों को न्यू देखने में मिलेंगे, जैसे कि फ्रंट की तरफ से डीआरएल्स देखने को मिलेंगी, बहुत ही बढ़िया डीआरएल्स गाड़ी के अंदर दी गई है। साथ ही साथ गाड़ी के अंदर सनरूफ देखने को मिल जाएगी आप लोगों को। और भाई गाड़ी के अंदर इस बार बूट स्पेस जो है वो भी काफ़ी अच्छा खासा रखा गया है। तो भाई वीडियो करते हैं यहीं एंड। अगर आप लोगों के इन पांचों गाड़ी से रिलेटेड कोई और भी डाउट्स हैं तो आप लोग अपने डाउट्स कमेंट में जाके बता सकते हैं, हम आप लोगों के सारे डाउट्स नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर देंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, हमारे चैनल Anil Singh को सब्सक्राइब करना। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।